नमस्कार दोस्तों सवागत आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल केरेर पॉइंट प्रयार में दोस्तों आज की इस वीडियो में हम लेकर आएं जीके के टोप 50 क्यूशन जो आने वली सभी एक्जाम्स के लिए अगर आप तेयर करें आरभी ग्रूप डी एंटी पी को जोएने के हैं तो पीडियाक के लिए आप लोग केगें वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। चले का दोस्तों आज किस क्लास को शुरू करते हैं देखते हैं आज कीस वीडियो का फैंस ? अगला क्यूश्यन है बगत सिंह ने कब आसेम्बली होल में बम फेका था आप आफ लोको उताएंगे जल्दी से बगत सिंह कब आसेम्बली होल में बं फेका था सही आंशुरुगा 1929 में ऑप्शन भी आपका सी आंशुर आफ जाएगा अन्टिन ऑपिन fonctionne को 29 मेंDas अगला क्यूशन है मुश्लिम लीग ने पहली बार कब पाकिस्तान की निर्मान की मांग रखी थी इसका सही आंसर क्या होगा चली देखिए सब्सक्राइब करेंगे अपने अपने दोस्तों साथ सेर करेंगे फेस्बूक वर्टसब टेलिग्राम जो आपसे जूड़े हुए हैं उन सभी के साथ इस वीडियो के लिंक को फटाफट सेर कर दीजिए एक बार डेखिए केबिनेट मिशन के देक्स कौन से फ्रेंट साइए आंसर हो जेगा पेथ्रिक लोरेंस आपका सही आंसर हो जे ख़गा पैत्रिक लोरेंस कैबिनेट मिशन के देक्स थे अगला क्यूशन देखी है अगला क्यूशन है आजादी के पूरो पर्थम स्वाधिन्ता दिवस कब मनाया गया था आप लोग ताइगे जल्दी से आजादी से पहले स्वाधिन्ता दिवस कब मनाया गया था सही आंसुर होगा आप देखीगा सब्सक्राइब निश्यों तीस में नाइन्टिन थर्टी में आजादी से पहले फ्रेंच देखेगा पर्तम स्वाधिंता दिवस मनाया गया था याद रखेगा नेक्स्ट क्यूशन देखिए भारत में प्रिवार नियोजन कारे कर्म को कब अपनाया गया था परेंचchten देखिए भारती सांखी की संस्तान कहा परस्तित है, आप लोग जल्दी से सही आंशर देगा कोल गत्ता में option C, कोल गत्ता आपका सही आंशर होगा next देखी किस देश को, वनो का देश कहा जाता है most important question if it ever comment करिएगा right answer सही answer क्या होगा आप लोग जल्दी से किस देश को वनों का देश कहा जाता है, सही आंसरों का कांगो देश को वनों का देश कहा जाता है, option A, आपका सही आंसरों का कांगो, अगला question है, जवाला मुखी के मुख को क्या कहा जाता है, जवाला मुखी के मुख को क्या कहा जाता है, जवाला मुखी के मुख को क्या कहा आंसर होगा, next देखी, निमलकित में से भारत की कौन सी नदी डेल्टा नहीं बनाती है, आप लोग उताएंगे जल्दी से, सही आंसर होगा है आपे, तापती नदी जो है वो डेल्टा नहीं बनाती है, option D आपका चेवर जाएगा, बाकिस भी जो है, गंगा, कृष्णा, नहीं बनाती है, तो याद रखिगा, इस ounगो, अगला क्यूसीन देखी, जो नदी डेल्टा नहीं बनाती है, उसके मुहाने को, क्या काहा जाता है फ्रेंड फ्रेंड्स क्वेंड करिएगा most important क्योश्जन है जो नदी डेलटा नहीं बनाती है उसके मुहाने को क्या कहा जाता है देखेगा सही आंसर हो गया अपर स्टूरी कहा जाता है फ्रेंड्स ऑप्षन भी आपका सही हो जाएगा जो नदी डेल्टा नहीं बनाती हो उनके मुहाने को कहा जाता है अगला क्यूशन देखी अगर आपने फ्रेंड्स अभी तक वीडियो को लाइक ने कहे तो वीडियो को स्पोर्ट करने के लिए प्लीज आप सभी से रिक्वेस्ट है वीडियो को लाइक करें जितना हो उसके से से लिए जितनी आपके पाश्ट ग्रूप है उनसे भी जगाए से जुरू करेगा देखी अगला क्यूशन क्या है चट्टानों में गरम तता तरल पदार्थ क्या कहलता है सही आंसर होगा मेगमा ओप्शन डी आपका से आजएगा चट्टानों में गरम और तरल पदार्थ जो पाया जाता है उसको मेगमा बोला जाता है अगला क्यूशन देखिए मोस्ट इंपोर्टेंट क्यूशन आ गया है अग्जाम के अंदर काफी बार पूछा गया है देखिए उत्री अमेरिका के घास के मैदान क्या कहलते हैं आप लोग ताएंगे जल्दी से उत्री अमेरिका के घास के मैदान जो होते हैं उनको प्रेरी कहा जाता है याद रखी अगला क्यूशन दिखी कि अफिरिका के ऊच्टाफट कि यह यह वह जो आपके प्रिवयस में पूछ गये हैं इन क्यूशन के अंदर जो है बच्चे कई वार कन्फ्यूज होते हैं तो आंस्वर फटाफट कमेंट करिएगा, अच्छीसे सोचकि, अफ्रीका के उष्ण घास की मैदान को क्या कहा जाता है, सवाना कहा जाता है, awake-sion A आपका सही होजएगा, सवाना, अगला किईच्छें देखिए, अफ्रीका के सितोशन घास के मैदान क्या कहलते है, फटाफट कम दावनी तरंगे किस माध्यम से चल सकती हैं, आप लोग ताएंगे, फटाफट कमेंट करेंगे, बहुत अच्छा रिस्पोंस मिला आप सभी का, अच्छा रिस्पोंस देने के लिए सभी का धन्यवाद, वीडियो को लाइक करने वालों का धन्यवाद देखीगा, दावनी तर देखिए, किस से होकर गुजरने पर परकास की गती नियूंतम होगी, किस से होकर गुजरने पर परकास की गती नियूंतम होगी, आप लोग ताएंगे जल्दी से, सबसे बड़ा आवर्थ कौन सा होता है सबसे बड़ा आवर्थ होता है वह पर बात ओर थी बड़े आवर्थ की चटा था अब बताएगा फ्रेंड्स छोटा आवर्थ कौन सा होता है कौन सा होता है पहला आवर्थ होता है वह सबसे चोटा आवर्थ होता है और अपका से बड़ा आवर्थ होता है सबसे चोटा आवर्द होता है नेक्स देखी गर्दन में कसे रूकी की संख्या कितनी होती है कितनी होती है कितनी होती है सबसे पहले बार सबसे पहले है सबसे होटारे राष्ट्रेगी सबसे होती होएंग थे चैन से देखे झ eg ऑपाथ कल अब तक कितनी बार लाग शूए होए ठली जह रही होगा चलिए देखिए तीन बार उप्शन C आपका सी उजएगा पटाफ़र्ट कमेंट करेंगा फ्रेंज सन कौन-कौन सी थे आप लोग कमेंट करके बताएगा कि आपात काल में अब तक जो है हमारे देश में तीन बार लागू हुआ है कब लागू हुआ था वो आप लोग को कमेंट करके जुरू बताएगे चलिए अगला क्यूशन करते है अंत्र राज्य प्रिषद की बैटक वर्स में कितनी बार होती है बहुत अच्छा क्यूशन आया है अमके लिए फटाफ़र्ट कमेंट करें अंत्र राज्य प्रिषद की बैटक वर्स में कितनी बार होती है सही आंशुर क्या होगा चलिए देखिए तीन बार होती है ओप्शन सी आपका स्योज़ेगा तीन बार अंत्र राज्य प्रिषद की बैटक वर्स में होती है साल में तीन बार होती है अगला क्यूशन देखिए, अरुन ग्रे की खोज की सवर्स हुई थी? आप लोग उताएंगे जल्दी से, बहुत अच्छा क्यूशन आये, अरुन ग्रे की खोज कब की गई थी? और जिन्होंने भी तक वीडियो को लाइक निक किया है, वीडियो को लाइक करेंगे, अपने अ अकष पर कितने डिगरी जुक्य हूई है आप लोग उताएंगे जल्दी से, पर्थवी अपने अक्ष पर कितने डिगरी जुक्य हूई है साधे टेश डिगरी, टेईस और साधे एक बटे दो आपका सिहुजख्याइ का ओप्शन भी राइट आस्ष्वर ठीक है, साधे ते नेक्स देखिए वह कौन सा महादीप है जहां एक भी मरुस्तल नहीं है फटाफट कमिट करिएगा सही आंसुर देखिए क्या उनसा जाएगा यूरोप एक ऐसा महादीप है फ्रेंट्स जहां एक भी मरुस्तल नहीं है याद रखिएगा तो उप्शन C आपका सही आंशर होगा काफी बच्चे जो है आस्ट्रेलिया को चूज करते हैं ये रों हो जाएगा फ्रेंट्स याद रखी यूरोप महादीप में एक भी मरुस्तल नहीं है नेक्स देखी आप लोग उताएंगे जल्दी से आइसलेंड की संसद को क्या कहा जाता है सही आंसर होगा, एल्थिंग कहा जाता है, option A, एल्थिंग, सही आंसर होगा, अगला question देखी ब्रिटेन का राष्टी चिन क्या है, आप लोगताएंगे जल्दी से, सही आंसर होगा, गुलाब का फूल, option B, आपका सी होजएगा, ब्रिटेन का राष्टी चिन कौन सा है, गुलाब का फूल, next देखी, बरनामा किस देश की समाचार एजन्सी है, आप लोगताएंगे ओटावा किस नदी के किनार इस्तिते है, बहुत अच्छा रेस्पोंस आप सभी का, देखीएगा, ओटावा किस नदी के किनार है, सेंट लोरेंस नदी के, option A, सेंट लोरेंस नदी आपका सही आंसर होगा, next देखी, आंदर परदेश राज्य की स्थापना कब की गई, आप परदेश राज्य की स्थापना की गई थी, next देखी, भारत का पर्थम पर्चे पास्तर कौन सा है, भारत का पर्थम पर्चे पास्तर कौन सा है, कौन सा, पर्थवी, option D, आपका सही होगा, पर्थवी भारत का पर्थम पर्चे पास्तर है, next देखी, अगर आपने अभी तक एक वीडियो को लाइक हिने किया तो लाइक करके परेश करें या आपको पता होना चाहिए जो 320 प्रहा थी उसको तोड़कर क्या किया गए इसको केंदर सासित परदेश बना दिया गए है तो जम्मु कस्मीर केंदर सासित परदेश के अंदर कारा कोरूम दर्रा है याद रखी option A आपका सही आंसर होगा अगला question देखी G1 बीमा निकम LIC की स्थापना कब की गई थी LIC की स्थापना कब की गई थी देखी सही आंसर होगा 1956 में option D आपका सही जगा 1956 में LIC की स्थापना की गई थी भारतिय जीवन बीमा निकम ठीक है चलिए अगला question देखते हैं Archimedes किस देश की मूल निवासी थे आप लोग तहिए Archimedes जो थे वो किस देश की मूल निवासी थे किस देश के थे सही आंसरों का ग्रिस देश option D आपका सही जगा ग्रिस देश के मूल निवासी थे Archimedes next देखी डिग बोई किस लिए परसिध है फटा फट कमेंट करिए का बहुत इच्छा क्यूशन है आप लोग ताएंगी जल्दी से भारतिये विश्यों को कितने भागों में बाटा गया है सही आंसरों का तीन भागों में option B आपका सही हो जगा next देखीए पाकिस्तान का संतरता दिवस की स्थिति को मनाया जाता है फटा फट कमेंट करिए का चोदे अगस्त को संतरता दिवस मनाया जाता है चलिए अगला क्यूशन करते हैं रविंदर नाठ टेगोर को किस वर्स नोबेल पुरुषकार परदान किया गया था रविंदर नाठ टेगोर को किस वर्स नोबेल पुरुषकार दिया गया था 1913 में बजट पूरा और्ट रविंदर नाठ टेगोर को नोबेल पुरुषकार से सम्मानिति किया गया था देखिए मैं बजक्ठ पूर्व आर्थिक समिक्सा कहां पेस किया जाता है तो ऐसे हमोनान कि जल् nível बजक्षक है wość पूरा हो करो मैं बशार कि या जाता है नेक्स देखी कमिनिविष्ट इंटरनेशनल के लिए चुने जाने वाले पर्थम भारति ये कौन थे? सही हो जाएगा M.N. Roy ओप्शन A आपका सही हो जाएगा M.N. Roy नेक्स देखी महिला योन लक्षनों को पर्भावित करने वाला हार्मोन कौन सा है? आप लोग उताएंगे most important question है महिला योन लक्षनों को परभावित करने वाला हार्मोन है देखिएगा कौन? Estrogen Option B आपका सही हो जाएगा Estrogen right answer अगला question देखिए Black Hill, Blue Hill तता Green Hill नामक पहाड़ियां कहां अस्तित हैं? आप लोग उताएंगे जल्दी से कहां पर हैं? सही हो जाएगा चलिए देखिए सही हो जाएगा सही हो जाएगा सही हो जाएगा सही हो जाएगा अमेरिका के अंदर है Black Hill, Blue Hill और Green Hill नामक पहाड़ियां Next देखिए पर्थवी के अंदर पिगला पदार्थ क्या कहलाता है? पर्थवी के अंदर पिगला हुआ पदार्थ क्या कहलाता है? सही आंशर हो जाएगा मेगमा कहलाता है Option B आपका सही हो जाएगा मेगमा Next देखिए वर्ग रहित समाज की संकल्पना किसने की थी? आप लोग जाएगे जल्दी से नो शेना विद्रो के परमुक नेता कौन थे? सही आंशर हो जाएगा मेश खान Option C आपका सही हो जाएगा Next देखिए प्रोटियम, ड्यूटेरियम वर ट्रीटियम किसने के तीन समस्थानिक है? फ्रेंच फटाफट कमेंड करेंगे प्रोटियम, ड्यूटेरियम वर ट्रीटियम तीन समस्थानिक है किसके? चलिए देखिए सही आंशर होगा Hydrogen Hydrogen के फ्रेंच तीन समस्थानिक होते हैं रयाद रखीगा कौन-कौन चुते हैं पहला प्रोटियम होता है दूशरा ड्यूटेरियम होता है और तीसरा ट्रेटियम होता है तीन समस्थानिक होते हैं Hydrogen के याद रखीए Option B हमारा right answer होगा अगला question देखी रणजीत सिंग की संगरिक्षिका का नाम क्या था? आप लोग ताएंगी जल्दी से रणजीत सिंग की संगरिक्षिका का नाम क्या था? क्या नाम था? सही answer होगा यहाँ पर देखी सदाकोर Option C सदाकोर आपका सही answer होगा Next देखी अरवाज का अखरी question है आप लोग ताएंगे most important question है भारत का एक उपराष्टपती होगा किस अनोचेद से सम्मदित हैं? सही answer होगा अनोचेद 63 Article 63 से सम्मदित है कि भारत का एक उपराष्टपती होगा Option D आपका सही answer होगा Friends, question complete होगे है अगर आपको हमारे question अच्छा लगा हो वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज वीडियो को like करके share कर देंगे अपने दोस्तों के साथ अगर आप लोग यहां पर परते एक दिन अपने परते क्यूशन का टेस्ट देते हैं तो हम आपको guarantee देते हैं आप यहां पर अच्छे से अच्छे तीयारी कर सकते हैं तो डेली अपना टेस्ट दीजीगा डेली टेस्ट का टाइम हैं मॉर्णिंग में साड़े साथ बजे का तो मिलते हैं अगली वीडियो में तब तक गुडबाई टेक केर जै हिंद जै भारत वन्दे मात्र